सर ये जो दिसंबर वाला महीना स्टार्ट हुआ है न इसने हमारी प्रपेशन को डिस्टप करके रखा है अभी तक सबको सही चल रहा था नमंबर तक हम रिविजन भी कर पा रहे थे हम ऐसा लग रहा था कि सारा का सारा सिलेबस खतम कर चुके हैं बट सडनली कई सारे सब्जेक्ट जो हमने बहुत पहले बहुत अच्छे से किये थे किसी जमाने में किसी मन्थ में वो अचानक से ऐसा लग रहा है कि हम भूल गए है टेस्स दें रिविजन करें सिलेबस को कंप्लीट करें कौन से सब्जेक को प्रायरिटी दें और जो कॉलेज में उनकी अलग समस्या है कि सर अभी हमारा सेमिस्टर एक्जाम भी है हमारे कॉलेज भी परिशान कर रहा है कि सेमिस्टर एक्जाम में कहीं नहीं लटक जाए क्योंकि कॉलेज में जो टीचर है वो ये बुलते है कि गेट तो होता रहेगा सबसे पहले सेमिस्टर एक्जाम तो पास करो तो यह तमाम कोश्चन आपके दिमाग में चल रहे होंगे और क्योंकि यह मन्त है दिसंबर का और यह हर साल होता रहता है So, Hello Everyone, Welcome to G-Centric और बहुत दिनों बाद हमारी और आपकी इस तरीके से मुलाकात हो रही है बहुत दिनों से मैं टाइम नहीं निकाल पा रहा था बट अब मैं काम पे लौट चुका हूँ और आपको डेली या आप मैं बोल सकता हूँ हर दो-तिन दिन छोड़के मैं strategy के उपर या get exams related चीजों पर मैं आपको सवाल जवाब करते नजर आओंगा और ऐसा था कि मैं YouTube से थोड़ा सा अलग था बट application पे मैं properly reply करना था बहुत सारे student को कुछ student के reply का भी नहीं छूट गए हो तो please वो वापस pop-up कर दीजिगा क्योंकि chat box पे उपर आपका नाम नहीं आता है नीचे चले जाता है सो मुझे पुरी-पुरी उमीद है कि आपकी preparation बहुत अच्छी चल रही होगी ऐसी उमीद तो करी सकता हूं में बट कई सारे लोगों के messages आए कि sir अब थोड़ा सा दिक्कत होना स्टार्ट हो रहा है तो मैंने उनको बोला कि don't worry जो भी एक चीस तो short-shot समझ लीजिए कि जो भी अच्छी तयारी करता है जो भी तक्रीबन-तक्रीबन 90% syllabus अगर पढ़के जाता है तो उसके साथ में भूलने के समस्या होगी देखिए कोई student formula भूल गया या बहुत सारा कई बार concept भूल रहा है तो ये किसके साथ होगा जो पढ़ा होगा तभी तो भूलोगे तो पहली चीज तो आप ये समझीए कि आप उन चन्द students में हो जो 90% अपना syllabus कवर करके जाएंगे 100 करो तो बहुत बढ़िया है बट कम से कम अगर 90% 95% syllabus आप complete करके जा रहे हो तो ये अपने आप में बड़ी बात है बस देखो क्या होता ना जो gate exam है इस चीज के लिए बहुत ये वीडियो उसी चीज के लिए बनाया हो में कि gate examination है कि ऐसा exam है जहां पर सिर्फ knowledge test नहीं होगा वो तो खेर हर exam में knowledge की तो बात ही है बिना knowledge के तो कुछ नहीं हो सकता तो knowledge के साथ साथ आपका state of mind के साथ है temperament के साथ है patience के साथ है आपका आप pressure को कैसे absorb करते हो और असल में देखें बहुत हर साल में कितनी 8-10 सालों से देखता आया हूँ कि November तक November तक preparation बहुत अच्छा चलता है बहुत सारे student का सब कुछ अच्छा चलता है यह जो December जनवरी वाला मन्थ है न और especially December वाला मन्थ बुलते हैं न T20 cricket में के 20 वे ओवर से important क्या होता 19 वावर होता है तो वेसे ही जनवरी वाले मन्थ से important होता है December वाला मन्थ कि इस मन्थ में आप अपने आपको किस तरीके से control करोगे किस तरीके से जो negativity आएगी या कई बार ऐसा होगा दिमाग blank हो जाएगा आप समझ सकते हो मैं भी student रहा हूँ मैं भी बहुत बार तयारी किया हूँ तो और बहुत सारे student के feedback हुए और हर साल ही problem होती है अभी आपके सामने ऐसा होगा कि सर एक पल लगता है कि सब कुछ याद है और दूसरे पल कोई दोस्त हमें कोई question दे देता है अचानक ऐसा लगता है कि यार ये subject तो हमें आता नहीं control system से कोई एक कायत question नहीं बन रहा है तो self doubt आना start होते हैं दिसंबर के मन्थ में जादा तर और ये आएंगे ये obvious है कि अगर आपने अच्छी तयारी करें तो आपको डर भी लगेगा इनसे कैसे निपटना है उस पर हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे solution क्या है इन चीजों का तो सबसे पहली चीज ये समझ लीजिए कि gate examination में 65 question आने हैं कितने आने 65 question और आपने काईदे से 45 से 50 question 45 तो 50 question बहुत अच्छे से accuracy से कर दिये तो आपका rank अच्छा आ जाएगा अब मुझे बहुत सा restaurant counter भी कर सकते कि sir कई बार तो 55 question करने पर भी नहीं आता है बट 55 question अगर आप कर पाओगे इसका मतलब क्या है that means की paper easy है भाई easy paper होगा तो ज्यादा question obviously करोगे बट एक moderate level का अगर paper बनता है तो आप 45 to 50 question अगर accuracy से करते हो out of 65 तो आपका बहुत अच्छा rank आ जाएगा इसका मतलब क्या है इसका reverse सोच के देखो कि 65 में से अगर मैं 50 मानू है 45 मानू तो तकरीबन तकरीबन 15 से 20 question हम अगर छोड़ भी देते हैं examination hall में तो हमारा अच्छा rank आने से कोई भी नहीं रोक सकता है तो यह positive चीज है बट इसके साथ में accuracy को maintain करना भी difficult है मैं मानता हूं के 100% accuracy नहीं बट कम से कम 95% accuracy तो हम लोग लाही सकते है 90-95% के आसपास हमें लगे कि जो question हमें बिलकुल नहीं आता है थोड़ा जो आता है सब से पहले हम वही करें है ना उसके लिए मैं proper एक वीडियो बना चुका हूंगा किस तरीकी सापको get exam में आपको question को handle करना उसका video में link में दे दूँगा या chat box पर पूछ लीजिएगा team हमारी provide करा देगी आपको link तो मोटा मोटी जरूरी यह है कि हमें 15 से 20 question छोड़ना है इस से नहीं बना उस दिन भी तो भी tension वाली बात नहीं है तो इसका मतलब है कि हर एक subject को 100% पढ़ना है 95% का भी अगर confidence है है ना और उसमें जो question आएंगे उसमें से 80% question भी आप बना लेंगे तो आप बहुत अच्छा कर ले जाएगे तो इसका मतलब है कि अच्छा selection लेने के लि 90% आपको आता रहे चलो इस पर बात होगी दूसरा चीज है कि अब आपको कैसे करना है देखो हर बार क्या होता है ना कि हमारा being a human देखो हम machine तो नहीं है emotion है हम में हम किसी चीज से खुश होते हैं तो किसी चीज से दुखी भी होते है है ना तो आपको इस चीज का हमेशा ध subject में question नहीं बन रहा है concept नहीं बन रहा है तो आप यह सोचिए कि subject में एक concept ही नहीं बन रहा है ना बट उसके अलावा सारे concept मुझे आते हैं आप इस तरीके साफ आपने आपको positive करिए क्योंकि अगर एक concept वो जो आपको नहीं आता है ना जो आपमें कमी है उसके उपर आप focus करेंगे तो जो आती हुई चीजे उसमें भी आपका ध्यान चले जाएगा उसमें आप भूल जाएंगे आपका दिमाग पुरा mashup हो जाएगा तो दिसंबर वाले मन्त में यहीं होता है कि हमें कई बार हमारी strength को नहीं देखते हैं हमारी weakness को देखते हैं और weakness को इतना देख इतना focus कर देते हैं कि हमको लगता है यहीं चीज है यहीं पुरा subject है यहीं concept या एक question नहीं आता तो हमारा पुरा subject ही वीख है हम अंदर से हिल जाते हैं तो हमको डर लगने लगता है फिर हम जो revision कर रहे होते हैं उस पे ध्यान नहीं होता हम जब test series दे रहे होते तब उस पे ज़्यान नहीं होता है होता है कई बार होता है आप एक ऐसे question में गलती कर बैठते कई बार कि कई बार आपके दिमाग में hit कर जाता है यह question मेंने कैसे गिलत करती है और उसी question को याद करते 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 हैं आप दो-तिन दिन बिगाड़ देते हैं तो यह नहीं करना है दिस के उपर focus करके चलना है आपको लगता है कि मेरा 70-80% ही strength है 30-20% weakness है ठीक है weakness है इससे अगर question आए का तो मैं छोड़ दूँगा कोई दिक्कत नहीं है ठीक है और यह जो मेरी strength 70% 75% जो मेरी strength है मैं इसके उपर ही rely करूँगा इसके उपर ही भरोसा करूँगा और इसी को बहुत अच्छे से मैं तयार करके examination hall में जाऊंगा ठीक है तो आपको यही चीज करना है प्लस अब मैं बारी-बारी से क्योंकि gate exam एक versatile exam में बहुत सारे तरीके की student बेटते हैं तो हर एक student का हर एक doubt में यहाँ पर नहीं ले सकता बट एक मोटा-मोटी में generalized category बता देता हो हर एक category की student के लिए कि उनको अब क्या करना चाहिए रहेगा ठीक है बाकी कोई specific doubt हो तो मैं वीडियो बनाते रहूँगा आप comment box में बताते रहिए कि सर इसी topic पर वीडियो चाहिए और किसी को personal counseling भी लेना है तो आप chat box पर message कर दीजी का तो मुझे जब भी time होगा मैं आप से बात कर 24 के बारे में senior वगरा ने बता है तो form तो भरी दिया था हमने तो essay student एक काम करिया आप 3-4 subject बहुत अच्छे से तयार करके जाए इससे ज़्यादा की ज़रोत नहीं है क्योंकि अभी आपने एकाड महीने से preparation अगरे start करिये तो मातर 4-5 subject आप तयार करिये मैं तो 5 भी नहीं ब गये थे जल्दी preparation start कर दी थी और पूरा से लिए बस नहीं हो पा रहा है तो tension मत लीजिए आपने अगर 7-8 subject भी बहुत अच्छे से करें उनको यह अच्छे से revision करिये और full lane test दीजिए सब्जेक्ट भी देना है आपको full lane test देना स्टार्ट कर देना चाहिए कि अगर 7-8 subject खतम करती अब वो जो दोती नए subject नों उनको पढ़ना बन कर दीजिए आप मत पढ़िये अब उनको है ना जो 7-8 subject आपने बहुत अच्छे स्टैयार करें उनहीं पे individual subject भी दीजिए revision भी वीडियो में बता चुका हूँ जिस जिसका वीडियो चाहिए आप बता दीजिए का मैं लिंक प्रोवाइड करवा दूँगा ठीक है हर चीज के उपर में वीडियो बना चुका हूँ तो आपको 7-8 subject जिनके हो गए हैं उनको अपना revision पर फोकस करना है individual test और साथ-साथ में full length test individual subject test series आप अपना December में दे सकते हैं जनवरी वाले पूरे महीने में आपको हर alternate days में अपना क्या देना है full length test देना है अब आते हम लोग final year के student पर जो final year के student है उनको तो अपना full length test देना start कर देना चाहिए है ना और मैं उम्मीद करता हूँ जो लंबे समय से तयारी कर रहे ह है अगर अभी अभी तयारी चालू करी है तो जैसा मैं third year के student के लिए बोला हूँ वैसा ही कर ये पर जो लंबे समय से तयारी कर रहे है उनको revision बहुत अच्छे से करना है test series बहुत अच्छे से देना है test series को analysis भी बहुत अच्छे से करना है क्योंकि test series के analysis में अच्छा analysis में अब एक चीज का ध्यान रखेगा एक ऐसा auto box question कई बार test series में होता है जिसको लेके हम tension ले लेते हैं दिसंबर और जनवरी में tension बिल्कुल भी नहीं लेना है देखिए अब tension नहीं लेने का मतलब यह मर सोची है कि सर ने बोला था tension नहीं लेना कुछ भी छोड़ो जो भी चीज है छोटा सा question भी half एडर full एडर के subtraction का भी अगर चीज नहीं आता तो हम नहीं load लेगे ऐसा नहीं हैं तो yes हमें इसके उपर मेहनत करना है इसके उपर का जो formula हमसे नहीं लगाया उसको अच्छे से revise करना है negative pressure का मतलब क्या होता है कि ऐसा question जो out of box बना दिया है इस तरह के questions कभी आते नहीं है बट उसको लेकर आप load लेने लग गए अपनी तयारी पर अपने health पे impact आना प्रेशर के तो क्या है ना human drive ही नहीं करता है अपने आपको आप अपने preparation mode में अच्छे से रखी नहीं पाएंगे तो एक चाबुक है ना pressure जो human को चाहिए ही चाहिए जिसके उपर वो क्या करेगा drive करेगा तो हमें कौन सा pressure लेना है positive pressure लेना है और हमें हमारी strength को देखना है negativity creativity से दूर रहेना है आपके ऐसे दोस्त जो आपको बताते हैं कि अरे तुने ये तयारी नहीं करी कि ये subject तयार नहीं कि आप तो तेरा क्या होगा ऐसे लोगों से भी हमें दूर रहेना है ठीक है अब आते डॉपर पर डॉपर पर डॉपर मैं मैं मानता हूँ कि बहुत अच् अच्छा रेंग आएगा आज तक आया भी है आगे भी आएगा ठीक है जैसे पिछले साल इलेक्ट्रकल पेपर टफ बना था देखिए उस टफ पेपर में भी बहुत अच्छा लोग रेंग लेके आए क्योंकि कई सारे लोगों ने सोचा भी नहीं था कि बहुत ऐसे स्टू उस साल का जो पेपर है वो कितना टफ इजी या मॉडरेट बनता है उसके बेसिस पर तई होता है करेंग क्या रहा है अच्छा इस वाले मन्त में दिसंबर में एक कीड़ा बहुत होता है हमारे स्टूडेंट कम्यूनिटी में कि सर क्या अपोशनिटी होगी गेट से क्या हो जाएगा सर कौन सा कॉलेज मिलेगा सर क्या में उसमें इलिजीबल हूँगा यह सब बाते सोचने के लिए हमारे पास बहुत टाइम है गेट एकजाम दीजिए उसके बाद पूरा एक महिना रहेगा उन सारे सवालों के जवाब या उन सारी चीजों पे डिसकस करने के लिए अभी बिल्कुल डिसकस नहीं करना हमने गेट का फॉर्म भरा है ना भरा है गेट का फॉर्म तो सिंपल सा हमें एक्जाम देना है उसका एक सिलेबस देखा हमने सिलेबस देखा उसमें ग्रूप एक ग्रूप भी ग्रूप सी अब मैंने बता रहा हूँ ना कि यह मैंने बता इसका कभी link चाहिए तो मैं description में दे दूँगा आपको ठीक है बता दीजिए का यह comment box में भी दे देंगे जिसको जरूँ थे अदर्वाइस तो मैंने application पर आपको by default सारे videos की important videos के link मिलती ही यह chat box पे ठीक है तो इन चीजों का ध्यान रखना आपको positive pressure लेना है negative pressure से दूर रहना है और आपका syllabus 100% नहीं भी हुआ तो tension मत लीजे जितना भी आपने कर रखा है उसको best करने की कोशिश करिए क्योंकि gate exam में 65 में 100 में से 100 हमें नहीं लाना है 65 के 65 question हमें नहीं करना है 100 में से हमारा 60, 70, 50 जो भी score रहे इडिपेंड के paper कैसा रहेगा question की बात करें तो 45 से 40, 45, 50 की range में हम accuracy से अगर question बना पाए तो हम बहुत अच्छा score कर ले जाएंगे ठीक है guys और अपने उपर भरोसा रखिए देखिए exam में temperament की ही लड़ाई है कोन कितना ठंडा रेता है कोन कितना अच्छा से सोच रहा है simple आपको एक ही चीज करना है बहुत ज़्यादा मैं उपाई नहीं दे रहा हूँ सिर्फ एक ही चीज करना है कि आपने जो भी पढ़ाई कर रखी जो भी subject कर रखा है उसको बार-बार revise करिए बार-बार practice करिए और test में उस subject से related question आपको गलत नहीं करना है एकात question गलत हो तो चलेगा उस हर एक subject से बट ऐसा लगे हर एक subject का मतलब ऐसा नहीं कर दो जो भी आपने करा हो और out of box कुछ आ जाए वो आपको छोड़ देना गलत करने से ज़्यादा अच्छा है कि छोड़ दे और तीन-चार question अगर गलत होंगे तो चलेगा बट इस से चलो यार इसमें negative नहीं है तो आधा भी आता है तो एक बार try करने कोशिश करते वो हो question आपको फसाते हैं वहाँ पर आपका number negative तो नहीं हो रहा है बट उस question को solve करने के लिए जो आप time waste करेंगे तो time negative हो जाएगा तो हमें इस चीज से भी बचना है question read करने के बाद हमें लग formula use होगा वो मुझे formula याद है बिल्कुल याद है देन उस question को आपको proceed करना start करना है और then calculation error calculation mistake से आपको बचना है calculation error को कैसे avoid करना इसका एक ही तरीका है कि जो भी step कर रहे है उस step को जो भी step कर रहे हम solve कर रहे हैं उस time पर आपका दिमाग कहीं और नहीं होना चाहिए जैसे ही कहीं और गया पिछले question पर या अगले question पर देन आपका ध्यान हटा दुरगटना घटी है ना तो जैसे ही आपको present वाली step पर आपको focus रखना है next step के बारे में नहीं सोचना है और जो step हो गई उसके बारे में नहीं सोचना है तो mind को जितना आप present में रखेंगे जितना focus रख बट इस तरीके से YouTube पर भी करना है और अप continuously मेरे वीडियो से आते रहेंगे आपको guide करने के लिए किस तरीके से आपको 24 में appear होना है किस तरीके से guide करना है जी-centric पर सारे courses available है जिसको भी चाहिए जी-center का app डाउनलोड करिएगा वहाँ पर सारे इंडिजल सब्जेक भी अवेलेबल है one month full courses one month की category में three month में six month में one year two year three year सब category में available है जी-center के content के अलावा आपको कुछ भी पढ़ने की जरूत नहीं है आप easily सारी चीज़े crack कर जाएगे जो भी doubt हो video related आप chat box पे पूछिए वहाँ पे हमारी faculty आपको reply करेगे ठीक है तो आपको अपनी preparation बहुत अच्छे से चलानी है और मैं उमीद करता हूँ कि इस video के बाद आपकी preparation में थोड़ा change आएगा आप अपने उपर questions positive way में करेंगे है ना self doubt आएगा ऐसा नहीं कि मेरे एक video से सारी चीज़े change हो जाएगे आएगा बट उसको overcome करना है हमें positive तरीके से ठीक आइस ओके thank you so much